बस किसानों के अशिरवाद बने रहें ताकि हम देश के किसानों का कल्यार करते रहें शीराम गुलाब ची आपका बहुत बहुत धन्यवाद अब हम मानि प्रदान मंत्री जी से देश को संबोधित करने का अंडोध करते हैं देश भर से जुड़े मेरे किसान भाय बहन इस कारकम में देश में अलग अलग सानों से जुड़े केंद्र सरकार के मंत्रीगान, राज सरकारों के मंत्रीगान, आदर्णिय से मुख्य मंत्रीगान, पंचायद से लेकर के पार्लामेंट तक चुने हुए सारे जन पृतिनी थी और सब गावों में जाकर किसानों के बीच में बैठे हैं मैं आप सबको और मेरे किसान भाईयों बहनों को मेरी तरब से निमश्कार किसानों के जीवन में खुशी ये हम सभी की खुशी बढ़ा देती है और आज का दिवस तो बहुत ही पावन दिवस भी है किसानों को आज जो सन्मान निदी मिली है उसके साथ ही आज का दिन कई अवसरों का संगम बनकर भी आया है सभी देशवासियों को आज क्रिस्मस की भी बहुत बहुत शुब कामना है मेरी कामना है क्रिस्मस का ये त्योहार विश्व में प्रेम शान्ती और सद्भाव का प्रसार करें साथियों आज मोक्सदा एकादसी है गीता जेन्ती है आज ही भारत रतना महामना मदन मोहन मालेविया जी की भी जेन्ती है देश के महान कर्मयोगी हमारे प्रेणा पुरुष स्वर्गिय अटल विहरी वाजपाई जी की भी आज जन्म जेन्ती है उनकी स्मृति में आजदेश गुड गवनन्स देवी मना रहा है साथियों अटल जी ने गीता के संदेशों के अनुरूप जीवन जीने का लगातार प्रयास किया गीता में कहां गया है स्वेव स्वेव कर्मनी अभीरतह संसिद्धिम लबते नरह यानि जो अपने स्वाभावित कर्मों को तत्परता से करता है उसे सिद्धी मिलती है अटल जी ने भी अपना पूरा जीवन राष्ट के प्रती अपने कर्मों को पुरी निष्टा से निभाने में समर्पित कर दिया सूशासन को गुड गवर्नन्स को अटल जी ने भारत के राजनिती और सामाजिक विमर्ष का हिस्षा बनाया गाव और गरीब के विकास को अटल जी ने सर्वच्च प्रात्फिक्ता दी प्रधान म्रंत्री ग्राम सड़क योजना हो या फिर स्वर्णिम चतुर्भू योजना हो अन्तियोदय अन्य योजना हो या फिर सर्वच्च अभियान हो रास्त जीमन में सार्थक बढ़लाव लाने वाले अनेक कदम अटल जी ने उठाए आज पूरा देश उनको स्मरण कर रहा है अटल जी को नमन कर रहा है आज जिन कुरुसी शुधारों को देश ने जमीन पर उतारा है उनके सुत्रदार भी एक प्रकार से अटल विहरी बाजपई भी थे साथियों अटल जी गरीबों के हीत में किसान के हीत में बनने वाली सभी योजनाव में होने वाले ब्रस्टाचार को राष्ट्रिय रोग मानते थे आप सब को याद होगा उन्होंने एक बार पहले की सरकारों पर कटाश करते हुए एक पूर्व प्रधान मंत्री की बात याद दिलाई थी और उनको याद दिलाते हुए उन्होंने कहा था कि रुपिया चलता है तो रुपिया गिस्ता है रुपिया गिस्ता है तो हाथ में लगता है और धीरे से जेबों में चला जाता है मुझे संतोष है कि आज न रुपिया गिस्ता है और नहीं किसी गलत हाथ में लगता है दिल्ली से जिस गरीब के लिए रुपिया निकलता है वो उसके बैंक खाते में सीधा पहुंचता है अभी हमारे करशी मंत्री नरजरसी जी तोमर ने इसके विशे में विस्तार से हमारे सामने रखा है पी-एम किसान सम्मान निधी इसका ही एक उत्तम उदारन है आज देश के नव करोड से जादा किसान परिवारों के बैंक खाते में सीधे एक कॉंपिटर की क्लिक से अठारा हजार करोड रुपे से भी जादा रकम और उनके किसानों के बैंक के खाते में जम्मा हो गया है जब से यह योजना शुरू भी है तब से एक लाघ दस हजार करोड रुपे से जादा एक लाग दस जार करोड रुपे से ज़ादा किसानों के खाते में पहुँच चुके हैं और यही तो गुड गवर्नेंस है यही तो गुड गवर्नेंस टेकनलोजी के द्वारा उप्योग किया गया है 18,000 करोड से ज़ादा रुपिय पल भर में कुछी पल में सीधे किसानों के बैंक खातों में जमा हो गए है कोई कमिशन नहीं कोई कट नहीं कोई हेरा फेरी नहीं टेकनलोजी का इस्तमाल करते हुए पी एम किसान सम्मान योजना में यह सुनिशित किया गया है कि लिकेज न हो राज्य सरकारों के माध्यम से किसानों का ओनलाइन रिजिस्टर्शन होने के बाद उनके आधार नमबर और बैंक खातों का वेरिफिक्शन होने के बाद इस व्यवस्ता का निर्मान हुआ है लेकिन मुझे आज इस बात का अपसोस भी है कि पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इस योजना का लाब मिल रहा है सभी विचारधारा की सरकारे इससे जुड़ी है लेकिन एक मात्र एक मात्र पस्चिम मंगाल सरकार वहां के सत्तर लाख से अधिक किसान मेरे किसान भाई बहन बंगाल के इस योजना के वो लाब नहीं ले पा रहे हैं उनको ये पैसे नहीं मिल पा रहे हैं क्योंकि बंगाल की सरकार अपने राजनितिक कानणों से उनके राज्य के किसानों को भारत सरकार से पैसा जाने वाला है राज्य सरकार को एक कोड़ी का खर्चा नहीं है फिर भी वो पैसे उनको नहीं मिल रहे है कई किसानों ने भारत सरकार को सीधी चिछी लिखी भी है उसको भी वो माननेता नहीं देते है आप कल्पना कर सकते हैं कि इतने लाखों किसानों ने लाब लेने के लिए योजना के लिए हर्जी की ओनलाइन अवेदन कर चुके हैं लेकिन वहां की राजसरकार उसको भी अटका करके बैठ गई है भाईयों बेहनों मैं हैरान हूँ और यह बात मैं आज देश वात्षियों के सामने बड़े दर्द के साथ बड़े पीड़ा के साथ कहना चाहता हूँ जो लोग तीस-तीस साल तक बंगाल में राज करते थे एक ऐसी राजनितिक विचारधारा को ले करके बंगाल को कहां से कहां ला करके उन्होंने हालत करके रखी है सारा देश जानता है और ममता जी ये पंदरा साल पूरा ने भाशन सुनोगे तो पता चलेगा कि इस राजनितिक विचारधारा ने बंगाल को कितना बरबात कर दिया था अब ये कैसे लोग है बंगाल में उनकी पार्टी है उनका संगतन है तीस साल सरकार चलाईए कितने लोग होंगे ने तबाय है एक बार भी इन लोगों ने किसानों को ये दो हजार रुपिया मिलने वाला कारकम है बंगाल के अंदर कोई अंदोलन नहीं चलाया अगर आल के दिल में किसानों के लिए इतना प्यार था बंगाल में आपकी धर्ती है तो आपने बंगाल में किसानों को न्याई दिलाने के लि कि क्यों अंदोलर ने कि कि क्यों आपने कभी आवाज ने उठाई और आप वहां से उठकर के पंजाब पहुंच गए तब सवाल उठता है और पस्चिब बंगाल की सरकार भी देखिए अपने राज्य में इतना बड़ा किसानों को लाब सत्तर लाग किसानों को इतना दन मिले हजारों करोड रुप्या मिले वो देने में उनको राजनीति आड़े आती है लिकिन वही पंजाब जाकर के जो लोग के साथ वो मंगाल में लराई लड़ते हैं, यहां आकरके उनसे गुपचुप करते हैं क्या देश की जनता इस खेल को नहीं जानती है? क्या देश की जनता को इस खेल का पता नहीं है? जो आज विपक्षमे हैं, उनकी इस पर जुबान कोच बंद हो गई है क्यों चुप हैं? साथियों, आज जिन राजनितिक दलों के लोच अपने आपको इस राजनितिक प्रवा में जब देश की जनता नहीं उन्हों निर्नकार दिया है तो कुछ न कुछ ऐसे इवेंट कर रहे हैं, इवेंट मेनेजमेंट हो रहा है ताकि कोई सेल्फी ले ले, कोई फोटो चप जाए, कहीं टीवी पर दिखाई दे और उनकी राजनिति चलती आए अब देश ने उन लोगों को भी देख लिया है ये देश के सामने एक्स्पोज हो गए है स्वार्थ की राजनिति का एक मुद्दा भद्दा उदारण हम बहुत बारीकी से देख रहे हैं जो दल पस्चिम मंगाल में किसानों के अहीत पर कुछ नहीं बोलते हैं वो यहां दिल्ली के नागरीकों को परिशान करने पर लगे हुए है देश की अर्थनीति को बरबात करने पर लगे हुए है और वो भी किसान के नाम पर इन दलों को आपने सुना हुआ मंडिया मंडिया बोल रहे हैं एपी एमसी की बात कर रहे हैं और बड़ी-बड़ी हेडलाइन लेने के भाशन कर रहे हैं। लेकिन ये दल, वही दल, वही जंडे वाले, वही विचारभारा वाले, जो नहीं बंगाल को बरबाद किया। केरल के अंदर उनकी सरकार है। इसके पहले जो 50-60 साल तक देश पर नाज करते हैं उनकी सरकार से। केरल में APMC नहीं है, मंडिया नहीं है। मैं जड़ा इनको पूछता हूँ, यहाँ फोटो निकालने के कारकम करते हैं, अरे केरल में अंदोलन करके महां तो APMC चालू करवाओ। पंजाब के किसानों को गुम्रा करने के लिए आपके पास समय है केरल के अंदर यह वेवस्ता नहीं है, अगर यह वेवस्ता अच्छी है, तो केरल में क्यों नहीं है, क्यों आप, दोगली नीती ले करके चल दे हो. ये किस तरह की राज़ेती करने हैं जिसमें कोई तरक नहीं कोई तर्थे नहीं है सिर्फ जूठे आरोब लगाओ सिर्फ अप्षाएं फेलाओ हमारे किसानों को डणा दो और भले भोले किसान कभी-कभी आपके बातों में गुम्रा हो जाते हैं भाईयो बहनों ये लोग लोग तंत्र के किसी पहमाने को किसी परामेटर को मानने को तयार नहीं है इन्हें सर्फ अपना अलाब अपना स्वार नजर आ रहा है और मैं जितनी बाते बता रहा हूं किसानों के लिए नहीं बोल रहा हूं किसानों के नाम पर अपने जंडे लेकर के जो खेल खेल रहे हैं अब उनको इस सच सुनना पड़ेगा और हर बात को किसानों को गाली दी किसानों को अप्पानितिया ऐसे करकर के बच नहीं सकते हो आप लोग ये लोग अखबारों और मिडिया में जगह बनार करों राजनीतिक मैदान में खुद के जिंदा रहने की जड़ी बुट्टी खोज रहे हैं लेकिन देश का किसान उनको पहचान गया है अब देश का किसान उनको ये जड़ी बुट्टी कभी देने वाला नहीं है कोई भी दियार राजनीति लोकतंद्र में राजनीति करने का हमको हक है हमें उसका विरोथ नहीं है लेकिन देश कि शानों की जिंदकी के साथ नखेले अनके बविस्क के साथ खिलवार नकरें उन्हें गुम्रा न करें ब्रमित न करें साथ्यों ये बही लोग हैं जो बर्सों तक सत्ता में रहे इनकी नीतियों की बज़र से देश की कृशी और किसान का उतना विकास नहीं हो पाया जितना उसमें सामर्थ था पहले की सरकारों की नीतियों की बज़र से सबसे जादा बर्बाद वो किसान हुआ जिसके पास न तो जादा जमीन थी न जादा संसादन इस छोटे किसान को बैंकों से पैसा नहीं मिलता था क्योंकि उसके पास तो बैंक खाता तक नहीं था पहले के समय में जो फसल विमा योजना थी उसका लाब भी इन छोटे किसानों के लिए तो कहीं नामों निशान नहीं था कोई का दुक्का कहीं मिल जाए तो अलग वात है इस छोटे किसान को खेत सिंचने के लिए नप पानी मिलता था नप बिजली मिलती थी वो हमारा बेचारा गरीब किसान अपना खून पसिना लगा कर वो खेतों में जो पैता भी करता था उसे बेचने में भी उसकी हालत खराब हो जाती थी इस छोटे किसान की सूध लेने वाला कोई नहीं था और आज मैं देश वास्यों को फिर याद दिलाना चाहता हूं देश में इन किसानों की संख्या छोटी नहीं है जिन के साथ यह न्याय किया गया है न यह संख्या 80 प्रतिशत से जादा किसान इस देश में है करीब करीब 10 करोड से भी जादा जो इतने वर्षों तक सत्ता में रहे उन्होंने इन किसानों को अपने हाल पर छोड़ दिया था चुनाव होते रहें सरकारे बनती रही रिपोर्ट आती रही आयोग बनते रहें बादे करो भुला दो करो भुला दो यही सब हुआ लेकिन किसान की स्थिती नहीं बढ़ ले नतीजा क्या हुआ गरीब किसान और गरीब होता गया क्या देश में इस स्थिती को बदलना आवश्यक नहीं था मेरे किसान भाई और बेनों 2014 में सरकार मनने के बाद हमारी सरकार ने नई अप्रोच के साथ काम करना शुरू किया हमने देश के किसान की छोटी छोटी दिक्कत और क्रशी के आधुनिकरन उसे भविश की जरूरतों के लिए तैयार करने दोनों पर एक साथ ध्यान दिया हम बहौत सुनते थे कि उस देश में खेती इतनी आधुनिक है वहां का कbecान इतना समरुद्ध है कभी इजराईल काुदाहन सुनते रहते थे हमने दुनिया भर में करीशी खेत्र में किया करांती क्या बढ़लाव आये हैं दो किया जोड़ा आए सारी चीजों का गहन अध्यन किया इसके बाद हमने अपने अलग अलग लक्ष बणाए और सभी पर एक साथ काम शुरू किया हमने लक्ष बनाकर काम किया कि देश के किसानों का खेती पर होने वाला खर्च, इन्पुट कॉस्ट ये कम हो, उसका खर्चा कम हो, स्वाइल हेल कार्ट, यूरिया के नीम कोटिंग, लाखो की संक्या में सोलर पंप, ये सारी योजनाएं, उनका इन्पुट कॉस्ट कम करने लिए एक के बाद और एक उठाई है, हमारी सरकार ने प्रहास किया, कि किसान के पांस एक बहतर फसल भीमा कवच हो, आज देश के करोड़ों किसानों को पीएम फसल भीमा योजना का लाब हो रहा है, और मेरे प्यारे किसान भाईयों भेनों, अभी जब मैं किसान भाईयों से बात कर रहा था, तो मुझे हमारे महराश्टर लातूर के गणेश जी ने बताया कि डाई हजार रुपया उन्होंने दिया और चोवन हजार रुपया करीब-करीब मिला, मामुली प्रिमियम के बढ़ले किसानों को पिछले साल में 87,000 करोर रुपय क्लेमराशी मिली है, करीब-करीब 90,000 करोर, मामुली प्रिमियम दिया किसानों ने, मुसीबत के समय एफ़सल भीमा उनको काम आया, हमने इस लक्ष पर भी काम किया, कि देश के किसान पास, खेत में सीचाई की परियाप्त सुविदा हो, हम दसकों पुरीनी सुचाई हो पूरा कराने के साथ ही, देश भर में, पर ड्रॉप मौर करोप के मंत्र के साथ, माइक्रो इरिगेशन को भी बठावा दे रहे हैं, और मुझे खुशी हुई, अभी तमिल नाडु के हमारे सुप्रमनी जी मुझे बता रहे थे, कि उन्होंने माइक्रो इरिगेशन से, ट्रीप इरिगेशन से, जो पहले एक एकड़ का काम होता सा, तीन एकड़ का हुआ, और पहले से जाधा एक लाख वे जाधा कमाया, साथियों हमारी सरकार ने प्यास किया कि देश के किसानों को फसल की उचित कीमत मिले हमने लंबे समय से लटकी स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट के अनुसार लागत का डेड़ गुना MSP किसानों को दिया पहले कुछी फसलों पर MSP मिलती थी हमने उनकी भी संख्या बढ़ाई पहले MSP का एलान अकभारों में छोटी सी जगा बनाना खबर के तौर पर आप चपता था किसानों तो एक लाब नहीं पहुंता था कहीं तराजुई नहीं लगते थे और इसलिए किसान के जीवन में कोई बढ़ला भी नहीं आता था हम आज MSP पर रिकॉर्ड सरकारी खरीद कर रहे हैं किसानों की जेम में MSP का रिकॉर्ड पैसा पहुंच रहा है जो आज किसानों के नाम पर आंदोलन कर रहे हैं वो जब उनका समय था तब चूप मार करके बैटे हुए थे यह जीतने लोग कांदोलन चला रहे हैं यह सरकार के हिस्सेदार थे समर्थन करते थे और यही लोग स्वामी नाथन कमिटी के रिपोर्ट के उपर बैठ गए तक सानों तक बैठ गए हमने आकर के निकाला क्योंकि हमारे दिल में किसान की जिन्दगी के उभला करना कल्यान करना यह हमारा जीव सक्before मिना चाहिए अर्व कि हमने देश की एक हजार से जादा कुर्शिमंडियों को औनलाइन जूड़ा इनमें भी एक लाग करोड रुपिय से ज़्यादा का कारोबार किसानों ने कर दिया है, किसान ओनलाइन बेचना शुरू किया है, सात्यों हमने एक और लक्ष बढ़ाया, कि छोटे किसानों के समू बने, ताकि वो अपने शेत्र में एक सामुहित ताकत बनकर काम करें, आज देश में दस हजार से ज़्यादा किसान उत्वा तक संग एप्पी ओ बनाने का भ्यान चल रहा है, उन्हें आर्थिक मदद दी जा रही है, अभी हम महराज गन के राम गुलाब जी से सून रहे हैं, तीन सो के करीवी किसानों को इखटा किये हैं उन्होंने, और पहले की तुना में डेड़ गुना भाव से माल बेचना सुरू हुआ है, एप्पियों मनाये हैं उन्होंने, वैज्ञानिक तरीके से खेती में मदद ली और आज उनको फायदा हो रहा है, साथियों हमारे क्रिशी क्षेत्र की सबसे बड़ी आवा सकता है, गाउं के पास ही बंडारण, कोल्ड स्टोरेज, इसकी आधुनिक सिविधा, कम कीमत पर हमारे किसानों को उपलब्द हो, हमारी सरकार ने इसे भी प्राथ्मिक्ता दी, आज देश भर में कोल्ड स्टोरेज का नेटवर्ग विक्सित करने के लिए सरकार करोणों रुपिय का निवेश कर रही है, हमारी नीतियों में इस पर भी बल दिया गया है कि खेती के साथी किसान के पास आए बढ़ाने के दूसरे विकल्पी भी हो, हमारी सरकार मचली पालन, पशू पालन, डेरी उद्योग, मदुमक्षी पालन, सभी को प्रोच्छाइट कर रही है, हमारी सरकार ने ये भी सुनिस्चित किया कि देश के बैंकों का पैसा, देश के किसानों के काम आए, 2014 में, जब हम पहली बार सरकार में आये और शुरू बात थी हमारी, 2014 में जहां, साथ लाग करोड रुपिय का प्रावधान, एक किसानों के लिए किया गया था, धन के लिए, वही इससे अब परीब, चौदा लाग करोड रुपिय, यानि दो गुना किया गया है, किसान को करज मिल सके, बीते किश के 10 महेनों से, lotta करोड छोटे किसानों को, किसान क्रेडिक कार से जोड़ा गया है, और अभ्यान तेजी से चल रहा है, हम मचली पाला को, पच्छू पाला को, उनको भी किसान क्रेडिक कार दे रहे हैं, या लाग उनको भी अब दिया जा क्या चल रहा है इसके लिए देश में आधुनिक क्रुशी संस्तान हो बीते वर्षों में देश में अनेक नए क्रुशी संस्तान बने हैं क्रुशी की पढ़ाई की सीटे बढ़ी हैं और साथियों खेती से जुड़े इन सारे प्रयासों के साथ ही हमने एक और बड़े लक्ष पर काम किया यह लक्ष है कि गाउं में रहने वाले किसान का जीवन आसान हो साथियों आज जो किसानों के लिए इतने आशू बहार हैं इतने बड़े-बड़े बयान दे रहे हैं बड़ा दुख दिखा रहे हैं जब ये लोग सरकार में थे तब इन्हों ने किसानों का दुख उनकी तकलीब दूर करने के लिए क्या किया यह देश का किसान अच्छी तरह जानता है आज सिर्फ खेटी नहीं बल्कि उसके जीवन को आसान बनाने के लिए हमारी सरकार उसके दरवाजे तक पहुँची है खेट के मेर तक पहुँची है आज देश के छोटे और सिमान किसान को अपना पक का घर मिल रहा है सावचाले मिल रहा है, साप पानी का नल मिल रहा है, यही किसान है, जिसे बिजली के मुप्त कनेक्शन, गैस के मुप्त कनेक्शन, यह बहुत बड़ा लाप हुआ है। हर साल आईश्मान भारत योजना के तहट पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविधा ने आज मेरे छोटे किसान के जीवन की बहुत बड़ी चिंता कम की है। नब्बे पैसे, नब्बे पैसे प्रति दिन, यानि एक चाय से भी कम कीमत, नब्बे पैसे प्रति दिन और एक उरुपिया महिना के प्रिमियम पर बीमा, यह मेरे किसानों के जीवन में बहुत बड़ी ताकत है। साथ वर्स की आयू के बार, तीन हजार उपिये मासिक पैंसन, यह सुरक्षा कबज भी आज किसान के पास है। साथियों, आज कल कुछ लोग किसान की जमीन की चिंता करने का दिखावा कर रहे हैं। किसानों की जमीन हड़प में हड़पने में कैसे कैसे लोगों के नाम अख़बारों में चमकते रहे हैं हम जानते हैं। इन लोग तब कहां थे जब माली काना दस्तावेज के अभाव में किसानों के घर और जमीन पर अवैद कबजे हो जाते थे। गाउं के छोटे और सिमान किसानों को खेत मजुरों को इस अधिकार से इतने सालों तक बंचित किस ने रखा। इसका जवाब इन लोगों के पास नहीं है। गाउं में रहने वाले हमारे भाई बहनों के लिए ये काम आज हो रहा है। अब गाउं में किसानों को उनके मकान का जमीन का नक्षा और कानूनी दस्तावे दिया जा रहा है। टेकनोलोजी की मदद से स्वामित्म योजना के बात अब गाउं के किसान को भी जमीन और घर के नाम पर बैंक से कर्ज मिलना आसान हुआ है। साथियों बदलते समय के साथ अपनी एप्रोच का विस्तार करना भी उतना ही जरूरी है। हमें 21 सदी में भारत की इस कृषी को आधुनिक बनाना ही होगा। और इसी का बिड़ा देश के करोरों किसानों ने भी उठाया है और सरकार भी उनके साथ कंदे जे कंदा मिला करके आगे बढ़ने के लिए कृत्त संकल्प है। आज हर किसान को ये पता है कि उसकी उपज का सबसे अच्छा दाम कहां मिल सकता है। पहले क्या होता था? कि अगर मंडी में बहतर दाम नहीं मिलते थे या फिर उसकी उपज को दोयम दर्जी का बता कर खरीने से इनकार कर दिया जाता था। तो किसान मजबूरी में ओने पोने दामों पर अपनी उपज बेचने को मजबूर रहता था। इन कुरुशी सिधारों के जरिये हमने किसानों को बहतर विकल्प दिये हैं। इन कानूनों के बाद आप जहां चाहे जिसे चाहे अपनी उपज बेच सकते हैं। मेरे किसान भाईयों बेहनों मेरे इन शब्दों को अब ध्यान से सुनिये। मैं फिर से कह रहा हूं कि आप अपनी फसल को जहां चाहे आप निरे करके बेच सकते हैं। आपको जहां सही दाम मिले आप वहां पर उपज बेच सकते हैं। आप न्यूनतन सबर्थन मुल्य यानी MSP पर अपनी उपज बेचना चाहते हैं, आप उसे बेच सकते हैं, आप मंडी में अपनी उपज बेचना चाहते हैं, आप बेच सकते हैं, आप अपनी उपज का निर्यात करना चाहते हैं आप निर्यात कर सकते हैं आप उसे व्यापारी को बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप अपनी उपज दूसरे राज्य में बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप पूरे गाउं के किसानों को एप्पियों के माध्यम से इखटा कर अपने पूरी उपज को एक साथ बेचना चाहते हैं आप बेच सकते हैं आप बिस्कीट, चीप, जैम, दूसरे कंजुमर उत्पादों की वैल्यू चेन का हिस्सा बनना चाहते हों आप ये भी कर सकते हैं देश के किसान को इतने अधिकार मिल रहे हैं तो इसमें गलत क्या है इसमें गलत क्या है कि अगर किसानों को अपने उपज बेचने का विकल्प आउनलाइन माध्यम से पूरे साल और कहीं भी मिल रहा है साथियों आज नए कुरुशी सुधारों के बारे में असंक्य जूट फैलाए जा रहे हैं कुछ लोग किसानों के बीच ब्रह्म फैला रहे हैं कि MSP समाप्त की जा रही है तो कुछ लोग अप्पाय फैला रहे हैं कि मंडियों को बंद कर दिया जाएगा मैं आपको फिर ध्यान दिलाना चाहता हूं कि इन कानूनों को लागू हुए तई महने बीच गए हैं क्या आपने देश के किसी एक कौने में एक भी मंडि के बंद होने की खबर सुनी हैं जहां तक MSP का सवाल है हाल के दिनों में सरकार ने बहुत सी फसलों का न्यूनतम समर्दन मुल्य भी बढ़ा दिया है एक कुछी सुधारों के बाद भी हुआ है नहे कुछी कानूनों के बाद भी हुआ है इतना ही नहीं जो लोगा किसानों के नाम पर बात करते हैं न यह जो आंदोलन चल रहा है उसमें कई सच्चे और निर्दोस किसान भी है है ऐसा नहीं है कि सब वो राजनितिक विचारदार वाले तो सर्फ नेता है बागी तो भले-भले किसान है उनको जाकर एक सिक्रेटल पूछोगे कि भाई आपकी कितनी जमीर है क्या पैदा करते हो इस पार बेचा की नहीं बेचा तो वो भी बताए का हाँ वो मेचकर का है और जब MSP में भी खरीजी चल रही थी नहीं तब वो अंदोलन को उन्होंने स्थंडा कर दिया था क्योंको उनको मालूम था कि अभी जरा किसान मंडी में जाके का माल बेच रहा है कि वो सब विक्री हो गई काम हो गया फिर उन्होंने अंदोलन चूर किया साथियों वास्तविक्ता तो यह है कि बड़े हुए न्यूनतम समर्थन मुल्ले MSP पर सरकार ने किसानों की उपच्की रिकॉर्ड्स तरपर खरीदी किया और वो भी नए कानुन बनने के बाद और एक अहम बात इन कुरुशी सुधारों से सरकार ने अपनी जिम्मेदारिया बढ़ाई है उदान के तौर पर एग्रिमेंट फार्मिंग की बाद भी ले लीजिए कुछ राज्यों में ये कानुन ये प्रावधान कई सालों से हैं पंजाद में भी है वहां तो प्रावेट कंपनियां एग्रिमेंट करके खेती कर रही है क्या आप जानते हैं पहले के कानुनों में समझोता तोड़ने पर किसानों पर पैनल्टी लगती थी मेरे किसान भाई किया और सुनिस्चित किया कि मेरे किसान भायोबर पैनल्टी या किसी तरह का जुर्माना नहीं लगेगा साथियों आप ये भली भाती जानते हैं कि पहले अगर किसी कारणवस किसान मंडी नहीं भी जा पता था तो वो क्या करता था वो किसी ट्रेडर को अपना माल बेच देता था ऐसे में वो व्यक्ति किसान का फायदा ना उठा पाए उसके लिए भी हमारी सरकार ने कानूनी उपाएं किये हैं खरीदार समय से आपका भुक्तान करने के लिए अब कानूनन बाद्य हैं उसे रसीद भी काटनी होगी और तीन दिन के भीतर भुक्तान भी करना होगा नहीं तो ये कानून किशान को सक्ति देता है ताकत देता है वो अधिकारियों के पाच जाकर कानूनी तंत्रका सहरा लेकर अपना पैसा प्राप्त कर सके ये सारी चीजें हो चुकी है हो रही है खबरे आ रही है कि कैसे एक एक करके हमारे देश के किसान भाई इन कानूनों का फाइदा उठा रहे है सरकार किसान के साथ हर कदम पर खड़ी है किसान चाहे जिसे अपनी उपज बेचना चाहे सरकार ने ऐसी व्यवस्ता की है कि एक मजबूत कानून और लीगल सिस्टिम किसानों के पक्ष में खड़ा रहे साथियों कुरुशी सुधारों का एक और एहम पक्ष भी यह के लिए समझना जरूरी है अब जब कोई किसान के साथ एग्रिमेंट करेगा तो वो यह भी चाहेगा कि उपज अच्छी से अच्छी हो इसके लिए एग्रिमेंट करने वाला किसानों को अच्छे बीच आधुनिक तक्निक अत्याधुनिक उपकरन विशेशक्यता यह हासिल करने में मदद करेगा ही करेगा क्योंकि उसको तो उसे रोजी रोटी उसमें है अच्छी उपज के लिए सुभीदाएं किसानों के पर उपलब्द करवाएगा एग्रिमेंट करने वाला व्यक्ति बाजार की ट्रेंड से पूरी तरफ वाकिव रहेगा और इसी के अनुरूप हमारे किसानों को बाजार की मांग के हिसाब से काम करने में मदद करेगा अब आपको मैं एक और सिती बताता है अगर किसी बज़े से किसी परेशानी की बज़े से किसान की उपज अच्छी नहीं होती या फिर बरबाद हो जाती है तो भी यह याद रखिए तो भी जिसने एग्रिमेंट किया है उसको किसान को उपज का जो दाम निर्धारित हुआ पश्याता वो इसको देना ही पड़ेगा तो अग्रिमेंट करने वाला अपने अघ्रिमेंट को अपनी मर्जी से खत्मन नहीं कर सकता है कि लिकिन दूषरी तरह अगर किसान एग्रिमेंट को किसी भी वज़े से सबसे ज्यादा किसान को आखे हैं किसान को फाइदा होने वाली गारंटीजम है एक और सवाघ लोगों ने उच्छान करेकर रखा हुआ आपके मन में भी आता होगा अगर किसी स्थिति बहुत उपज अच्छी हुई मार्केट बहुत शांदार हो गया जो एग्रिमेंट में था उससे भी ज़्यादा मुनाफ़ा एग्रिमेंट वाले को मिल रहा है अगर ऐसा होता है तो एग्रिमेंट का जितना पैसा है वो तो देना ही दे है लेकिन अगर ज़्यादा मुनाफ़ा हुआ है तो उसमें से कुछ बॉनस भी किसान को देना पड़ेगा इससे बड़ा किसान की रख्षा कौन कर सकता है स्थिति उन्हें में किसान एगर्मेंट में तय किये गे मुल्ले के अलावा जैसा मैंने कहा बोनस का भी वो हकदार होगा पहले क्या होता था या देना सारा रिस्क किसान का होता था और रिटर्न किसी और का होता था अम नए कृशी कानूनों और सुधार के बाद स्थिति पूरी तरह किसानों के पक्ष में हो गई है अब सारा रिस्क एगर्मेंट करने वाले व्यक्तिया कंपनी का होगा और रिटर्न किसान का होगा साथियों देश के कई भागों बैं एग्रिमेंट फार्मिंग को पहले भी परखा गया है उसे कसोटी पर कशा गया है क्या आपको पता है कि दुनिया में आज सबसे ज़्यादा दुग्द उत्पादन मिल्क प्रोडुक्शन करने वाला देश कौन सा है यह देश कोई और नहीं हमारा हिंदुस्तान है हमारे प्रशुपालक हमारे किसान के मैनत है आज डेरी सेक्टर में बहुत सी सहकारी और नीजी कमपनियां किसानों से दुग्द उत्पादकों से दुद खरीती है और उसे बाजार में बेचती है यह मोडल कितने वर्सों से चल सक्सें किसी एक कंपणी या शहकारी सहुता ने बाजार पर अपना कब्जा जमा लिया अपना एकादित कार कर लिया कि क्या आप उन किसानों और उन दुग्द उत्पादकों के सब्रता से परिटित नहीं है जिनने डेरी सेक्टर के इस काम से लाव हुआ है एक और सेक्टर है यहाँ पर हमारा देश बहुत आगे है वो है पौल्ट्री याने मुर्गी पालन आज भारत में सबसे ज़्यादा अंडों का उत्पादन होता है पूरे पौल्ट्री सेक्टर में बहुत सी बड़ी कंपनियां काम कर रही है कुछ छोटी कंपनियां भी है तो कुछ स्थानी खरीदार भी इस में जूटे हैं इस सेक्टर से जुड़े लोग अपना प्रोडक किसी को भी कहीं भी बेचले के लिए स्वतंत्र हैं जहां भी उन्हें सबसे ज़्यादा दाम मिलता है वो अंडे बेच सकते हैं हम च सेक्टर को मिला है हमारे किसानों की सेवा में जब बहुत सी कंपनियां व्यवसाय के कई तरह के प्रतिश्पर दिवहेंगे तो उन्हें अपनी उपज का ज्यादा दाम भी मिलेगा और बाजार तक उनकी बहतर पहुच भी संभव होगी साथियों नए कृशी सुधारों के जरिये भारतिय कृशी में नई टेक्नोलोजी को भी प्रवेश मिलेगा आधुनिक तक्रिक के जरिये हमारे किसान अपनी उपज को बढ़ा सकेंगे अपनी उपज को विभीतता दे सकेंगे अपनी उपज की बहतर डंग से पैकेजिंग कर सकेंगे अपनी उपज में बैल्यू एडिशन कर सकेंगे एक बार ऐसा हो गया तो हमारे किसानों की उपज की पूरी दुनिया में मांग होगी और यह मांग और लगातार बढ़ेगी हमारे किसान सिर्फ उत्पादक नहीं बल्कि खुद निर्यातक बन सकेंगे दुनिया में कोई भी अगर क्रिशी उत्पादों के जरिये बाजार में अपनी धाग जमाना चाहेगा तो उसे भारत आना पड़ेगा अगर दुनिया में कहीं भी क्वालिटी और कॉंटिटी दोनों की जरुवत होगी तो उन्हों औरे भारत के किसानों के साथ साजियधारी करनी पड़ेगी जब हमने दूसरे सेक्टर में इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन बढ़ाया तो हमने आए बढ़ाने के साथ ही उस सेक्टर में ब्रांड इन्डिया को भी स्थापित किया अब समय आ गया है कि ब्रांड इन्डिया दुनिया के कुरुशी बाजारों में भी खुद को उतनी ही प्रतिश्टा के साथ स्थापित करे है साथियों कुछ राजनितिक दल जिने देश की जनता ने लोकतांत्रिक तरीके से नकार दिया है वो आज कुछ किसानों को गुम रहा करके जो कुछ भी कर रहे हैं उन सबको बार-बार नम्रता पुर्वक सरकार की तरफ से अनेक प्रयासों के बावजुद भी किसी ने किसी राजनितिक कारण से, किसी ने बंदी-बंदी राजनितिक विचारदारे के कारण से ये चर्चा नहीं होने दे रहे हैं कुछी कानूनों के संदर्ब में ये जो पुलिटिकल पार्टी की विचारधारा वाले जो कुछ लोग हैं जो किसानों के कंदे पर बंदू के फोर रहे हैं कुरुशी कानूनों के संदर में उनके पास ठोस तर्क न होने के कारण वो बाती बाती के मुद्धों को किसानों के नाम पर उच्छाल रहे हैं आपने देखा होगा जब प्रारम हुआ था तो उनकी इतनी मांग थी कि पी MSP की गारंटी दो उनके मन में genuine क्योंकि वो किसान थे उनको लगा कहीं ऐसा तो ना हो लेकिन यह इसका माहूल दिखा कर कि यह राजनीतिक विचारगारावाले चड़ बैठ है और अब MSP बगेरी बाजू में क्या चल रहा है यह लोग हिंसा के आरोपी ऐसे लोगों को जैल से छुड़ाने के मांगे कर रहे हैं देश में आधुरिक हाइवेज बने निर्माण हो जो पिछली सब सरकारों ने किया था है यह लोग यह लोग भी सरकारों में समर्थन करते हैं यह भागीदार थे अब कहते हैं टोल टैक्स नहीं होगा टोल खाली करता हूं भाई किसान का विशह छोड़कर के नई जगा पर क्यों जाना पड़ रहा है जो नीतिया पहले के समय से चली आ रही है अब यह किसाना अंदोलन के आण में उनका भी विरोद कर रहा हैं टोल नाकों का विरोद कर रहा है साथियों ऐसी परिस्तिति में भी देश भर के किसानों ने कुरुशी सिधारों का बरपूर समर्थन किया है बरपूर स्वागत किया है मैं सभी किसानों का आभार व्यक्त करता हूं मैं सर जुकागर के उनको प्रणाम करता हूं कि देश को आगे ले जाने के लिए देश के कोटी कोटी किसान आज इस निरने के साथ हिम्मत के साथ खड़े हुई है और मैं मेरे किसान भाईयों बेहनों को बरोसा दिलाता हूं कि आपके विश्वात पर हम कोई आज नहीं आने देंगे पिछले दिनों अनेक राज्य और यह बात समझ नहीं होगी अनेक राज्य चाहें असाम हो या इधर राजस्तान हो जम्मू कश्मीर हो ऐसे कई जगा पे पंचायतों के चुनाव हुई है इनमें प्रमुकताया ग्रामिन ख्षेत्र के लोगों को ही वोड़ देना होता है प्रकार से किसान को ही वोड़ देना होता है इतना गुमरा करने वाला का खेल चलता था इतना बड़ा अंदोलन का नाम दिया जा रहा था होला किया जाता था लेकिन इसी के अगल बगल में जहां जहां चुनाव हुए है उन गाउओं के किसानों ने ये आंदोलन चलाने वाली जोटने लोग थे उनको नकार दिया है पराजित कर दिया है कि ये भी एक प्रकार से उन्होंने बैलेट बॉक्स के द्वारा ये नए कानुनों को खुला समर्थन किया है कि साथियों तर्थ और तर्थ और तथ्थ के आधार पर हर कसोटी पर हमारे निर्णे कसे जा सकते है उसमें कोई कमी है तो उसको इंगीत करना चाहिए लोग तंत है हमें सब प्रकार का भगवान ने ग्यान दिया ऐसा दावा हमारा नहीं है लेकिन बात तो हो इन बातों के बावजुद भी लोग तंत्र में अटूट आस्था और स्रद्दा होने के कारण किसानों के प्रती हमारा समर्पन होने के कारण हर समय किसानों के हर मुद्दे पर चर्चा के लिए सरकार तयार है समाधान के लिए हम खूला मन लेकर के चल रहे हैं कई दल ऐसे भी हैं जो इनी कुरुशी सुधाकारों के पश्मे रहे हैं उनके लिखित बयान भी हमने देखे हैं वो आज अपनी कही बात से ही मुकर गया है उनकी भाषा बदल गई है वो राज निति गनेता जो किसानों को ब्रमित करने में जुटे हुई है जिनकी लोग कंत्र में रत्ती भर में स्रद्धा नहीं है वो विश्वात ही नहीं करते डेमोक्रेसिव है दुनिया के कई देशों में उनका परित्य है लोगों को ऐसे लोगों के जोग भी उन्होंने कहा है पीछले जिस प्रकार के अनल गर्यार आरोप लगा है जिस बाशा का प्रयोग किया है पता नहीं कैसी कैसी इच्छाएं वेक्त की है मैं बोल भी नहीं सकता हूं यह सब करने के बावजुद भी उन सब चीजों को सहन करने के बाद भी उसको पेट में उतार करके मन ठंडा रख करके उन सब को सहन करते हुए मैं आज फिर एक बार नमरता के साथ उन लोगों को भी जो हमारे गोर विरोध करने पर फुले हुए उनको भी कहता हूं मैं नमरता के साथ कहता हूं हमारी सरकार किसान हित में उन से भी बात करने के लिए तयार है लेकिन बात मुद्धों पर होगी तर्क और तथ्षों पर होगी साथियों हम देश के अन्रदाता को उन्नत करने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं जब आपकी उन्नती होगी तो पुरे राष्ट की उन्नती ताय है सिर्फ आत्मनिर्भर किसान ही आत्मनिर्भर भारत के नीव डाल सकता है मेरे देश के किसानों से आग रहें किसी के बहकावे में नाये किसी के जूड को नस्विकारे तर्क और तथ्ष के आधार बनाकर ही सोचे विचारे और फिर एक बार देश भर के किसानों ने खुल करके जो समर्थन दिया है यह मेरे लिए अत्यन संतोष और गर्व का विश्य है मैं आपका बहुत आबारी हूँ एक बार फिर से करोरों किसान परिवारों को पी एम किसान सम्मान निधी के लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ और मैं आपसे लगातार प्राथना करता हूँ आपके लिए भी प्राथना करता हूँ आप स्वस्त रहें आपका परिवार स्वस्त रहें इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत बहुत आभार धन्वार